हेलो फ्रेंज स्वागत आप सभी का हमारी चैनिक पुकाई शेड़ी में मैं को मलबेश्टे इस वीडियो के माध्यम से दोस्त आपको यहां पर बताऊंगा सेना भरते में दोस्ते एक नया अपडेट आपका यहां पर आया है इसको हम आपको बताएंगे आप ध्यान प्रोग शुरू करने से पहले चोड़ी सी दर्ख्वास्त करना जाएंगे दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राब कीजिए और बेला इनको दोबाना बिल्कुल मद्भूलेगा हमारे वीडियो को प्रतम पाने के ल यहां पर देखिए आपको प्रशेक्षण भी दिया जागा दोस्ते इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे यहां पर देखिए पहले हम शुरू करते हैं तो दोस्ते आपर देखिए हम शुरू करते हैं अब इत्मना से आपर सुनेगा भारतिय सेना भरती प्रक्रिया में भी बड़े बदलाव करने जा रही है सेना खर्च घढ़ाने के लिए अब भरती के लिए दसवी और बारहवी के रिजर्ट के आधार पर कड़ॉफ तयार करेगी कड़ॉफ में आने वारे युवाओं को ही पद के अनुरूप भरती में बुलाया जाएगा सेना भरती कार्याले मेरट का निरिक्षण करने शुक्रवार को पहुंचे उत्तर परदेश वा उत्राखन भरती जोन के ADG मेजर जनरल सुभाष शरण ने बताया कि फिलहाल एक जवान की भरती परकिरिया में 30-40,000 रुपे खर्च होते हैं रैली के लिए पंजिकरित 70,000 अभ्यरतियों में से 40,000 दौलर लगाते हैं और उनमें से 1,000 चुने जाते हैं इस परकिरिया को बदलने से सेना के करोण रुपे बस सकते हैं तो दोस्ते इस तरह कि आपके यहारी जानकारी आ रही है अब यहाँ पर देखे और यहाँ पर देखें दूस्ते महिलाओं के लिए महत्पुणा यहाँ पर जानकारी आई है यहां पर महोन के लिए महिलाओं के set mo you a उनके लिए पहली भर्ति रहलें यहां पर उत्त sóणकाई और यह अच्छ को पता होगा युद्ध के समयमें क्रिश्ण ने दोस्तो अर्जुन को ये रहनीती बताई थी दोस्तो तो ये यवाओं के लिए जरूरी है यहाँ पर पताया गया है और दोस्ते एक महत्मुन जानकारी किया है देखिए यवाओं को तैयार करेगी सेना यवाओं को दोस्तो भरती के लिए तैयार करने के लिए प्रियोग के तावर पर सेना की ओर से वारा नसी में जुलाई से नेशुल का प्रशिक्षन शिविर लगाए जाएंगे तो इसमें यवक यवतियों को सेना भरती रैली की तौर तरीके और दलालों से सावधान रहने तायारियां और खागजात की जानकारी दी जाएगी तो दोस्ते महतपूर ने यहाँ पर जानकारी आप लोग के लिए है यहाँ पर प्रियोग के तौर पर अभी शुरू किया जाएगा यदि बहतर होगा तो बाद में लगातार प्रशिक्षन दिया जाएगा दोस्ते यहाँ पर देखे बढ़ेगी 50% सीटे हैं ADG उत्तरपरदेश उत्राखन ने ने कहा कि उत्तरपरदेश और उत्तराखन जोन में भी खरीब 50% अधिक भरती की जाएगी लिखित परिक्षा में पारदर्शिता रखने के लिए उत्तरपुस्तिकाओं की कोडिंग भी की जाएगी तो यहाँ पर देखे दोस्तो उत्तरपुस्तिकाओं की कोडिंग भी यहाँ पर की जाएगी तो यह भी आपको जानकारी ध्यान रखनी है तेंक्स जाहीं जाँ भारत